मैं हूँ कुमार नहरू और आप देख रहे हैं जमू टूडे अभी हम मौजूद हैं जमू स्टेडियम में और यहां पर जमू जिला अस्थापना दिवस के आउसर पर किसान मेला का आयूजन किया गया है और किसान मेला के आयूजन में परदरसनी भी किया गया जिसमें पूर जमूज जिला के अलग-अलग किसानों दुएरह यहां पर जो है अलग-अलग चीजों को परदर्सतula है आप देख सकते हैं कि आप पीता की खेती भी कर रहें और की सा अच् hice मूनाफ़ा उठा रहे हैं इसके साथ ही आप परदसरी में देख सकते हैं मूली भी है और इसके साथ ही जो है ब्रोकली काफी सेहत के लिए फायदे मंद होता है और आज से कुछ साल पहले ब्रोकली की खेती जमुई में नहीं होती थी आज बिगत कुछ सालों से ब्रोकली की खेती भी जमुई में होनी श मैं तो इसमें प्राइब तो सब क्या सब्सक्राइब अपका घरिन सिंब्लारी मुए डया सब इक ही पर आज da लेकिन अब इसमें क्या ना कि ये जो है आपका खित उसक्ता है लेकिन कि इसके लिए आपको पोली आउस और नहाँ तो चल आप देख रहे रहना वह कलर तभी इसमें आप आएगा उससे उसमें क्या डिफेरेंस के बेरिफेट क्या भी इसमें है है कि आप उसको देख सकते हैं जो नुर्मल चाहिसा और इसमें जो मात्रा इसको मने उसको कुछ त्यार किया गया है वह आपका यलो एड है यह सब है वाकि सब कुछ खाने पीने सब कुछ सेम आएगा तो क्या कीमत में फार्क होता है तो फार्मर लोग इसको जरा सा उचा दा में बेचते हैं तो इसकी खेती हो रही है यह सर अभी जमूई में नहीं है हम लोग इसको डिस्प्ले के लिए मंगवाए है कि मैंने फार्मर को देखने के लिए कि यहां पर जमूई में कि अईसा भी चीज़ हो सकता है अपना और अपने विहार राज में हो रहा है यह जो अभी हम लोग सेंटर ओफ एक्सिलेंसी चंडी है वहां सब लोग इसको मंगवा है फार्मर को दिखाने के लिए इसके प्रति लोग को हम जागुरुक कर सके इसके लिए मंगवा है और इसके लब टमाटर का देख रहे हैं आपके पास में काफी ब्रीड है तो यह नॉ यह जो आपके लिए लेकिन मैंने यह फोटा साहा इसको बीटामिन सी का मात्रा इसमें बहुत जादा होता है इंडिया का ही यह सब इंडिया कहीं है सब इसको हम लोग कर सकते हैं जैसे कि आपका देख रहे हैं ठीक है ठीक है जैसे खीरा है सीडलेस खीरा है तो सर यह कहां इसका विकास हुआ यह जो है सरफ का आई सीयार का प्रोड़क्ट है नई दिली से इसको इसका सर रिसर्च बेगरा किया गया था और अभी अपना जमूई में भी कुछ किसान इसको कर रहे हैं जैसे आपका को लुगा वहां व किसे अगर आप सलाद वेगर में अगर आप यूज करते हैं तो बीच में क्या होता है तो और इसका टेस्ट भी जड़ासा उससे डिफरेंट है किसान भाई इसको जो है जो महंगे होटल है से सबस्क्राइब हैं अ व्लोग क कर सकते सब्सक्राइब है यह आपका स Under हाइ娜 यह आपका सलाद आइटम है यह हो तो नुक्सान है लेकिन इसमें नहीं आपका सलाथ के लिए बनाएटी आपका है गुलाभी फुल गोभी तो क्या इसको ट्राइल में हम लोग यहां पर दिये हैं कुछ हम लोग का कुछ पार्ट होता आत्मा में उसके मादेम से कुछ हम लोग सीड बेगरा करवा करके किसान पार्ट साला चलाना होता है उसमें डूमोंस्ट्रेशन में हम लोग कुछ सीड मंगवा करके ट्रायल हम लोग किये थे लेकिन मौसम इसका अभी बनिया से नहीं परिपक नहीं हो पाया जो और प्लावरिंग का जो फंक्सन है आपका उसमें बेसिक हम लोग ट्रेनिंग और एक्सपोजर हम लोग करवाते हैं तो यहां पर डिस्पले के लिए रखा गया है कि मने किसान मने यह सब साल जो प्रोड़क्ट आप देख रहे हैं यह सभी अपना जमूजिला का फार्मर का ही है आप फार्मर को जिसको मिलेगा फार्सकेंट थार्ट तो परमोठ होगा सभाविक होगा कि आगे जो भी किसान कर रहे हैं उनको जासा हुसला बढ़ेगा कि ताकि हम भी और बढ़िया से खेतिक करकर के हम भी अपना आगले साल जो मिला लगेगा उसमें लोग इसको डिस्पले में लगा कि यहां के अस्थानिया किसान करना हुख रहा हूओ नंदनकुमारस्थानिया किसान उसके द्वारा हो गया आप देख सकते हैं इस फूल को भी किसाई तो इस तरह की यूनिक चीजों को इस परदर सरी में रखा गया है अभी हमारे साथ नीम नवादा के किसान मौझूद है जो ब्रॉकली की खेती करते हैं आई उन से जानते हैं कि क्या है इनका फैदा और क्या तो भी कर रहे हैं तो लेकिन ब्रॉकली का तो हमको लगता है 4-5 साल में इता तीन साल से ज्जादा हुआ पहले के बारें जाना ब्रॉकली का कब स्थेकर रहे हैं तो ब्रॉकली के खेती में और वो जो आपका जो फूल भी एजिआ और इसमें क्या फर्क है सर उसके अलावा इसके में बिटाइमिन बहुत अधिक मातरा में पाया जाता है फुल गोवी के पैच्छा ब्रोकली में और इसका कीमत अभी तो फिलाल उतना लोग जानता नहीं के वज़ए से हम लोग को कीमत नहीं मिल पारा है तो मना उसका लोगों सब्सक्राइब करेंगे तो फुल गोवी से ज्यादा पैसा इसमें कमा रहे हैं फिलाल अभी ज्यादा नहीं हो रहा है लेकिन इसका मार्केटिंग जो पटना हो गए रहा है यहां के पैसे ज्यादा है नहीं लोग के पास कोई सुविधा ही नहीं है ले जाने का इसलिए हम लोग यहां जब 20 रुपे बेगते हैं तो पटना और बड़ा बड़ा सहर में जो है इसका कीमत अच्छा खासा राता है 40 रुपे 30 रुपे करके बिगता है और वही हम लोग का मार्केट में नहीं मिल पाता है जैसा कि किसान से हमारी बात हुई और आपने देखा कि ब्रॉक आइस हो सके नए-एक इसम के नए-एक चीजों की खेती करने के लिए इसके अलावा भी मस्रून उत्पादन को लेकर अभी किसी वाक काफी जागरू को और जमूब में मस्रूम की भी उत्पादन जो है काफी मातरा में हो रही है आप देख सकते हैं कि अस्तानिया किसानों जाना जाता है श्रूम पर अभी छोटा सर वने के वैसे कंठतों होती है आई आप एक मस्रूम के किसान है उनसे जानते हैं वह केती कर रहे और कब से कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं प्रटल समान मिला था हमरा खली मेहनत था और उस बार जाएं बेचे भी क्रीशी मेला में 50 किलो मस्रूम लाक बेचे थी तो मस्रूम अब लोग अभी जो उत्वादन कर रहे हैं तो अब लोग कहा बेचते हैं गरे से लिया जाता है वेपार लो एक सो सटर रुपिया सी रुपिय किलो बजार में 200 कर देता है कहा से आते हैं मतलब वेपार कभी देवगर से आ जाता है कभी लोकले कुंजड़ा उठा करना जब कि आप देख सकते हैं कि जिले में चुकि जो है वेस्टर मस्रूम का उत्पादन हो रहा है और यह उत्पादन इसमें कुछ ज्यादा आसान होता इसका उस पदन करना जब कि बटन मस्रूम को गाना थोड़ा सा मुश्किल काम होता है कि दोहर के किसान है राजा बी केजरी उनके द्वारा एपल बेरी उगाए गया है आयों से जानते हैं कि क्या है इसकी खासियत और बताएंगे इसका यह सर जो ए बैर के अन्दर कशपन होता है खासी के लिए होता यह उसमें नहीं है यह पूरी तरीका से आपका एपल बे जो होता है पूधा उस्से क्रॉस करके आपका एपल बैकी साथ क्रशिया गया है बिर्डिंग किया हूए कख एपMBलu करके इस चोटा सा नरसरी तयार होता हैं वहना फिर जो यह एपल साथ यह जैसे में करता है बेंगा टो कि टी टींट के सब है सिसको द्रीप के साथ क्या है इसको फुर्टिंग लेना जालते हैं जो जी भाम। क्या साथ किया है और यहां को जो यह खाने में ऊप्योग हो का यह आशे लगा है दाने हैं तो शिर्फ कहीं सेल आउट कर सकते हैं यह आपका ग्रीन एपल करते हैं यह इसे तरह कि आपका यह तो आप कितने दिनों से इसका पादल कर रहे हैं यह सर हमारे साथ चार-पांच किसान और हैं जो श्री नराय जादव जी हैं पुरुब मुखिया थे आपका उनके भाई हैं उनके भतीजा भी है वहाँ पर छे एकड़ में सर ड्रीप के साथ खेती हो रहा है और आपका पूरा एरिया देखिएगा तो दस एकड़ में पूरा खेती कल चल रहा ह सब्सक्राइब कर लेते हैं तक्रिवन सर यह हम लोग पहुदे के साथ इतना सरे उत्पादन हो सकता है कि हम लोग उसको देखेंगे ना सर तो आपका 400 मन के आसपस में हम लोग अगले साल सेल किया थे फर्स्ट फर्स्ट कितना उसमें पैसा था अगले बार से जो इन्वेस् भी कicer मौना पहली का चांस है बजार का इसका बृच्छा इसका बजार से हमारे पर फिप्ट परकाट जाता है जो कि ट्रांस्पोर्टर संब्द्स न और ले जाना वह बेपारियों को होता है और हमें यहां पर अभी तक्रीबन 40 किलो का दो करेट लिका है तो हमारा सबसे पहले इसके अंदर से सबसे पहले से लाउट हुआ मेरा और काफी पकड़ भी है सब इसके अंदर कि आप देख सकते हैं परदसनी में किसी से संबंदे तमाम चीजों को यहां पर परदसित किया इसके साथ ही यहां पर आपको दिखाते हैं कड़कनाथ मुर्गा को भी लेकर कुछ लोग आये हुए जो यहां पर फार्मिंग करते पर नाम हों अपका सुरेंदर जाता तो आप यह कड़कनाथ मुर्गा कब से कर रहे हैं इसका पर यह करना सरूनेश्च से कैसा वहां पर बढ़िया चल्रा तो कहां सो लोग आते हैं करने लिए देवगर से भी आता है हमारा शकाइक अभी है सोनो कभी जाते हैं माम बंदर काणदम जैसा कि आपको बता दें कि कड़क नात मुर्गा की फार्मिंग कि ओनी भी कर रहे हैं उनके फर्म में भी कड़कनात मुर्गा की फार्मिंग हो रही है और यह अपने चेखाए में प्रवाइब की फार्मिंग हो रही है और भी जानते हैं कि इस मुर्गे में क्या खासियत है कि इतना महांगा भीखता है तरी यह मुर्गा टेस्टिंग अलग ही है और खाने से अच्छा फाइदा चरीर में तंदुरस मिलता है जी बहुत ज्यादा फाइदा इनके लिए तो कि अधर फाइब दो सोपर कितना मुर्गा रूज लग लग बाला डिगां कर रहे हैं कितना आपके फर्म में अभी तो क्या लग रहा है यहां पर कौन लोग ले आते हैं कितना कैसा इसका से तो अच्छा है सब्छा रूपे के जी बिक जाता है तो अस्तानिया लोग लेते हैं या बाहर से भी आते हैं सर मुगेर भाजते हैं उधर से पूरा लखी सरा इधर भी बेजते हैं नालंदा जिला भी भी हैं बहुत सारा को जिसे जमोई टुडे की खबरों से तुरंट अपडेट रहने के लिए डाउनलोड करें प्ले स्टोर से जमोई टुडे एप अगर आप वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर ले ताकि लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बहुत सके इसी के साथ अगर आप हमारे वीडियो को फेस्बुक पेस पर देख रहे हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर